आज मैं मतन रेसिपी बना रही हूं और बिल्कुल क्विक स्टाइल में बना रही हूं मिंटो में रेसिपी बनकर तयार होगी चलिए तो स्टाइट करते हैं मैंने कुकर में थोड़ा सा 1 टेबल स्पून जितना ऑईल डाला है और उसमें मैंने 300 ड्रैप मटन लिया है अच्छे से थोकर उसे रखा है वह इसमें डाले हूं पहले मटन को हम पहले ऑईल में अच्छे में गून दिया है और मैं इसमें सारे तमाटर और प्याज दाल दोगी तो मैंने मीडियम साइज के तमाटर प्याज लिया है तो मैंने मीडियम साइज के प्याज मैंने कट्चर ली है वह डाल दोगी और 4 मीडियम साइज के तमाटर अच्छे से कट्चर कर मैं इसमें डाल मिस्ट पॉडर डालें, आप टीस्पून हल्गी, आप टीस्पून नमक, वन टीस्पून अद्रक लहसन कर पेस्ट डालोंगी और इसे अच्छा से मिक्स कर लोगी, अगर आपको जल्दी से कुछ बनाना हो तो आप ए रेसिपी जटपड से बना सकते हैं, मिंटो में रेसिपी मैं अच्छे से घुन लूँगी, इसमें मैंने पानी कुछ भी नहीं डाला है, मतन का पानी हमारा अच्छे से छूट जाएगा, तो मैं इसे लीड लगा कर दो विजिल आने तक रखोंगी, देखिए, दो विजिल हो चुकी है, मैं या फ्लेम को लो कर लूँगी, इसे पां अच्छे से सॉफ्ट हो चुगा है, या हमें आओ थोड़ा से प्रिशर दगाना है, देखिए, अच्छे से सॉफ्ट हो चुगा है, बस हमें अब कुकर को लेट को लगाना नहीं है, बस इसी में मैं हरा धनिया डालूगी, थोड़ा सा गरम मसारा डालूगी, और थोड़ी स अगर लूज चाहते हैं तो फोड़ा पानी डाल सकते हैं मैंने बिल्कुल इसमें पानी नहीं दाला है जो टमाटर प्याज और मतन का पानी था वही है इसमी कंसिस्टेंसी है हमारे मतन की देखो दो मिनट तक ऐसे ही फोड़ा हम इसे पका लेंगे फिर फ्लेम को आप करतेंगे तो हमारे मतन रेडी हो जाएगा देखिए छटपट से हमारे मतन रेसिपी बनकर कयार हो चुकी है आप ही इसे जरूर राइग कीजी अगर मेरी रेसिपी देखेंगे अदि आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंस कीजिए देखिए देख देखिए यह देखिए बन झाल झाल